यातायात पुलिस द्वारा पावर हाउस और सुपेला ओवरब्रिज के नीचे अवैध रूप से खड़े 16 माल वाहकों पर मोटर व्हीकल एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए 12,800 रुपए का अर्थदंड वसूल किया गया। यातायात पुलिस द्वारा वाहन चालकों पर कार्रवाई कर भविष्य के लिए वाहन नहीं खड़ा करने समझाइश दी गई। यातायात पुलिस द्वारा भविष्य में नो पार्किंग में खड़ी वाहनों पर निरंतर कार्रवाई की जाएगी। शलभ कुमार सिन्हा पुलिस अधीक्षक दुर्ग के निर्देश पर एवं सतीश ठाकुर, सतानंद विंध्यराज उप पुलिस अधीक्षक यातायात के नेतृत्व में यातायात जोन आकाशगंगा प्रभारी अनीश सारथी एवं उनकी टीम के द्वारा नेशनल हाईवे में नवनिर्मित ओवरब्रिज के नीचे खड़े मालवाहक वाहनों पर मोटर व्हीकल एक्ट की धाराओं एवं पार्किंग के तहत कार्रवाई करते हुए 16 मालवाहक वाहनों से बारह हजार आठ सौ रूपए अर्थदंड वसूला गया। साथ ही भविष्य में इस प्रकार से नेशनल हाईवे में एवं किसी भी मार्ग पर वाहन न खड़ा करने हेतु समझाइश दी गई। चालकों को बताया गया कि नो पार्किंग में वाहन खड़ा करने से ट्रैफिक जाम एवं सड़क दुर्घटनाओं की संभावना बनी रहती है। गौरतलब है कि नवनिर्मित ओवरब्रिज के नीचे चार पहिया वाहन के चालकों द्वारा वाहन स्टैंड अवैध रूप से बना लिया गया है। सुबह से रात तक यहां वहां खड़े नजर आते हैं, जिससे दुर्घटनाओं का अंदेशा भी बना रहता है। यातायात पुलिस को मालवाहकों के अलावा छोटे चार पहिया वाहन चालकों के खिलाफ भी कार्रवाई किए जाने की जरूरत है। आसपास के दुकानदारों और यहां खरीदी करने आए लोगों ने मुख्य मार्ग को ही पार्किंग स्टैंड में तब्दील कर दिया है। प्रतिदिन यहां गाड़ियों की संख्या बढ़ती ही चली जा रही है, जिससे सड़क से आवाजाही कर रहे लोगों को परेशान होना पड़ता है। इन पर भी मोटर व्हीकल एक्ट के तहत कार्रवाई किए जाने की सख्त जरूरत है। GRAND NEWS के लिए भिलाई से Sanjay Dubey की रिपोर्ट।